तो फिटर ट्रेड के प्रैक्टिस सेट सिक्स को लेकर के हम लोग आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। और आप लोग अगर हमारे YouTube channel Anandji educator पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के रेगुलर वीडियोस हमारे चैनल पर आप लोगों को मिलते रहते हैं। एग्जाम के अपडेट्स और स्टडी मटेरियल्स भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, तो बने रहिएगा हमारे साथ। और आज की इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो सीट मेटल का चैप्टर हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में फिटर ट्रेड के दृष्टिकोण से सीबीटी के एग्जाम में ये सभी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है दो सौ एक नंबर का कि सीट मेटल वर्क में सहायक उपकरण का नाम क्या है। अब आपको यहां पर सीट मेटल वर्क में इस उपकरण सहायक उपकरण का नाम पूछा जा रहा है। चलिए इसके ऑप्शन पर नजर डालेंगे। अब ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा half moon stake. Half moon stake इसका नाम इसीलिए है क्योंकि ऊपर की तरफ से यहां पर क्या है, ये हाफ राउंड है और हाफ राउंड है, मून के शेप में है, इसीलिए हम लोग इसे हाफ मून स्टेक बोलेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो पर चलेंगे कि रिविट को अंतिम आकार देने के लिए किस रिविटिंग टूल का उपयोग किया जाता है। यहां पर रिविट को अंतिम आकार देने की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। एक रिविट के ऊपर हेड होता है, बीच वाली भाग इसकी बॉडी होती है और नीचे का भाग इसका क्या होता है, टेल का भाग होता है। अब इसके टेल वाले भाग को भी हम लोग हेड बना देते हैं और उसी को हम लोग इसके अंतिम आकार देने के प्रोसेस को बोलते हैं। तो रिविट के अंतिम आकार देने का जो प्रोसेस होता है उसे हम लोग रिविट स्नैप के जरिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन देखेंगे तो नीचे की तरफ एक रिविटिंग डिफेक्ट दी गई है और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि too much allowance on shank. Shank पर बहुत अधिक अलाउंस है जो इस दिख रहे चित्र के अनुसार इस रिविटिंग डिफेक्ट का कारण है। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ चार है, रिविटिंग में फ्लूइड टाइट ज्वाइंट बनाने के लिए प्रयुक्त टूल का नाम बताइए। यहां पर इसका ऑप्शन होगा सी नंबर, यानी कि full ring tool. Question number दो सौ पांच है कि मोटी सीट्स को काटने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम बताइए। मोटी सीट्स का जिक्र है यहां पर, यानी कि थिकर सीट को हम लोग किस टूल के माध्यम से काट सकते हैं। इसे हम लोग काट सकते हैं लीवर शेयर से, बी नंबर यहां पर इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो सौ छह देखेंगे, तीखे मोड़ यानी कि शार्प बेड्स बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है। तो यहां उपयोग किया जाता है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हेड स्टेक का। बी नंबर यहां पर हेड स्टेक राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो सौ सात देखेंगे, इस स्टेक का नाम क्या है। नीचे की तरफ आपको एक स्टेक नजर आ रहा है, एक बार आप इसे अच्छी तरह से देख लें। तो यहां पर इस स्टेक का नाम होगा फनल स्टेक। यहां पर इसका सी नंबर दो सौ सात नंबर का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो सौ आठ देखेंगे कि टीन की चादरों को चादरों की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए उपयोग किया जाता है जिंक क्लोराइड का। सी नंबर यहां पर जिंक क्लोराइड इसका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ नौ देखेंगे कि रूफिंग और पैनलिंग के लिए धातु शीट के जोड़ में किस सीम का उपयोग क्या है। तो यहां पर सीम के उपयोग के बारे में पूछा जा रहा है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डबल ग्रुप सीम।
चलिए चलेंगे क्वेश्चन नंबर 210 पर कि what is rivet interference. Rivet interference क्या है? तो रिविट इंटरफेरेंस का मतलब है length to form the head, head बनाने के लिए लंबाई। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे जो कि 211 नंबर का क्वेश्चन है कि एक्स के रूप में चिन्हित छेद का उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पर एक्स के रूप में चिन्हित इस एक्स वाले भाग के छेद का नाम और आप लोगों को उद्देश्य बताना है। तो बेसिकली इस छेद का जो उद्देश्य है यहाँ पर वो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि क्रैंक को बंद करना। A number arrest the crank इस छेद का उद्देश्य है। तो क्वेश्चन नंबर 212 पे चलेंगे कि what is the reason of failure riveting, दोषपूर्ण रिविटिंग के कारण क्या है, जो कि नीचे में यहाँ पर दिखाया भी गया है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि improper joining of plates. C number इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर जो रिविटिंग की गई है, जो ज्वाइंटिंग की गई है यहाँ पर, वो बिल्कुल ही गलत तरीके से की गई है, इम्प्रॉपर तरीके से की गई है। क्वेश्चन नंबर 213 देखने वाले हैं, साइड किनारे से पहले रिविट की दूरी कैसे निर्धारित की जाती है? तो इसे निर्धारित की जाती है two into dia of rivet, two into dia of rivet इस फॉर्मूले के जरिए हम लोग साइड किनारे से पहली रिविट की दूरी का निर्धारण कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 214 है कि हाथ कर्तनी मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो यहाँ पर आपको हाथ कर्तनी मशीन दिख रही है और एक्स के रूप में ये वाला पार्ट को मार्क किया गया है। आइए इसके ऑप्शन पर हम लोग नजर डालते हैं। ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अपर ब्लेड। इसे हम लोग अपर ब्लेड कहते हैं और इसे आप लोगों को याद होगा, हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी ये क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ है। सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या लाभ है? ध्यान दीजिए, सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या लाभ है, ये एक वीवीआई क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा सपोर्टिंग, सहायता प्रदान करने के लिए हम लोग ऐसा करते हैं। क्वेश्चन नंबर 216 है कि रिविटिंग में एक्स के रूप में चिन्हित इस उपकरण का नाम आप लोगों को बताना है। अब ये उपकरण तो बहुत ही पॉपुलर उपकरण है, इसका नाम आप लोगों को पता ही होगा। इसे हम लोग कहते हैं कॉर्कलिंग टूल। कॉकिंग टूल जो है यहाँ पर डी नंबर यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 217 है कि इस रिविटिंग में क्या दोष है। तो एक बार फिर से आपके सामने एक चित्र है रिविटिंग का और इसके अंदर की जो दोष है वो आपको देख करके समझ में आ रही है कि इसके अंदर क्या दोष है। लेकिन चलिए हम लोग इसके ऑप्शन पर नजर डालेंगे। यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यानी कि टू लिटिल अलाउंस। आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत ही कम अलाउंस दिया गया है जो कि इसके दोष का कारण है। क्वेश्चन नंबर 218 भी देख लेंगे कि रिवाइज एज प्लेट को दबाकर द्रव तंग संयुक्त बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ उपयोग किया जाता है फ्लूरिंग टूल का, डी नंबर राइट आंसर होगा। तो इसके बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर 219 पर। विभिन्न प्रकार के हेम और सीम बनाते समय अलाउंस की आवश्यकता क्यों होती है? अलाउंस की आवश्यकता क्यों होती है? तो अलाउंस की आवश्यकता इसीलिए होती है ताकि वहां पर क्या किया जा सके, maintain correct size and improve the strength, सही आकार बनाए रखें और ताकत में सुधार करने के लिए हम लोग ऐसा करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 220 है कि जोड़ और सोल्डर के लिए कौन सी धातु की सीट सबसे आसान है? तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यानी कि टिनेट प्लेट। टिंड प्लेट जो है यहाँ पर, या फिर टिनेट प्लेट बोलिए, तो यहाँ ए नंबर इसका राइट आंसर होगा टिंड प्लेट। अगला क्वेश्चन है 221 नंबर का कि सीट मेटल के काम में कौन सी धातु बहुत ही नरम और भारी होती है? तो नरम और भारी होती है तो यहाँ पर होगा लीड। लीड जो होती है वो नरम भी होती है और भारी भी होती है सीट मेटल के काम में। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 222 पे कि कौन सी धातु की सीट पानी और मौसम के संपर्क को झेल सकती है? तो ये होगा यहाँ पर right answer option number D यानी कि जस्ता लोहा, जिसे हम लोग ग्लेवेनाइट आयरन भी कहते हैं। चलिए चलेंगे क्वेश्चन नंबर 223 पर कि रिविटिंग ऑपरेशन में ड्रिफ्ट का उद्देश्य क्या है? What is the purpose of drift in riveting operation? तो यहां पर होगा align the holes to be riveted. C number यहां पर इसका राइट आंसर होगा कि रिविटेड करने वाले छिद्र को एक सीध में रखना। क्वेश्चन नंबर 224 पे हम लोग चलेंगे। एक्स के रूप में चिन्हित इस वाले टूल का नाम यहां पर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि फुलरिंग। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 225 पर कि कौन सा हथौड़ा रिविटिंग के लिए प्रयुक्त है, यानी रिविटिंग कार्य के लिए हम लोग किस हैमर को किस हैमर को सुटेबल यानी कि अच्छा मान सकते हैं? तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बॉल पिन हैमर। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 226 पर कि सीट मेटल के कोने पर कौन सा नॉच 45 डिग्री के कोण पर काटा जाता है? तो यहाँ काटा जाता है स्टैंड नॉच। स्टैंड नॉच जो है यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 227 पे चलेंगे कि सीट धातु के दो किनारों को एक साथ जोड़ने द्वारा जो बनाया गया जॉइंट का नाम बताइए। तो इस जॉइंट का नाम यहाँ पर क्या होगा आप लोग बताइए, इसे हम लोग सीम बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है 228 नंबर का क्वेश्चन कि पाउडर के रूप में सोल्डरिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले फ्लक्स कौन सा है जो गर्म करते समय वाष्पित हो जाता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अमोनियम क्लोराइड। डी नंबर इसका राइट आंसर होगा। Name the type of seam, यह सीम किस प्रकार का है आपको इसका नाम देना है। चलिए चलेंगे क्वेश्चन नंबर के ऑप्शन पर। यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लैब सीम। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 230 पर कि रिविट सिर के प्रक्षेपण से बनने के लिए किस रिविट का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ उपयोग किया जाता है काउंटर संक हेड रिविट का। डी नंबर इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों आज के इस वीडियो के ये जो टॉपिक है हमारा सीट मेटल, इसके आखिरी क्वेश्चन पे चलेंगे कि what is the minimum distance between the rivet to avoid bunking. Bunking से बचने के लिए रिविटिंग के बीच न्यूनतम दूरी क्या होनी चाहिए या फिर क्या है? तो होगा C number three D, three into D.
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने 231 नंबर तक के क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया, जो कि सीट मेटल चैप्टर का था और फिटर ट्रेड के फर्स्ट ईयर के अंतर्गत। अगर आप CBT का एग्जाम देने वाले हैं तो ये जितने वीडियोस हम लोग अपने यूट्यूब चैनल Anandji Educator के माध्यम से आप लोगों को दे रहे हैं, इंफॉर्मेटिव है। तो दोस्तों आज का टॉपिक यहाँ पर खत्म होता है। अगली वीडियो में हम लोग अगले टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।